नमस्कार बहुत से बार abortion के बाद कुछ महिला है क्लिनिक में आती है और मुझे सवाल पूछती है कि मैम जो abortion कुछ दिन पहले मेरा हुआ था मुझे लगता है कि वो abortion सही तरीके से नहीं हुआ यानिकि complete abortion नहीं है complete डर्वपाथ नहीं हो पाया है क्योंकि आज सुबह ही मैंने pregnancy test की है और वो pregnancy test strongly positive दिखा रही है सो तो प्लीज मुझे आप कुछ दवाईया या medicine दीजिए या surgically अगर कोई गर्भ बच्चादानी में है तो उसे निकाल लीजिए ताकि आगे चलकर मुझे कोई problem ना हो सो आज के वीडियो में हम बात करने वाले है कि क्या अगर्भ बच्चाद के बाद आपको pregnancy test करवानी चाहिए अगर हा तो कितने दिन बात करवानी चाहिए और अगर नहीं तो pregnancy test आपको क्यों नहीं करनी चाहिए अगर इस चैनल पर आप नहीं हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए साथ ही में बेल पटन दबाना न भूले ताकि जनरल हेल्थ रिलेटेड वुमन हेल्थ रिलेटेड ऑथन्टिक इन्फॉर्मेशन आप तक जल्द से जल्द पहुँच पाए सो ये सवाल का जवाब जानने के पहले कि क्या गर्बपात के बाद या अबॉर्शन किट लेने के बाद आपको प्रेगननसी टेस्ट करवानी चाहिए कन्फरमेशन के लिए कि क्या आपका अबॉर्शन पूरी तरीके से हुआ है या नहीं ये जानने के पहले मैं आपको बताना चाहूंगे कि pregnancy test होती क्या है जब भी आप बाजार से pregnancy kit मंगवा के pregnancy test करते हो तो आपके जो urine के drops आप वो kit में add करते हो तो urine में अगर आप pregnant हो तो वो आपकी urine में beta-scg नाम का pregnancy का hormone आपके urine में present रहेगा अब ये beta-scg hormone क्या होता है beta-scg यानि कि human chorionic gonadropin hormone ये जो hormone होता है जब भी आपको pregnancy ठहरती है यानि कि बुरुन या गर्ब आपको ठहरता है तो ये गर्ब जब भी बच्चादानी को चिपकता है वो कुछ cells से चिपकता है जिसे हम trophoblastic cells कहते है और ये beta-scg hormone ये trophoblastic cells बनाते है तो अगर आपको pregnancy है तो ये beta-scg level आपके blood और urine में रहेगा और आपकी blood test या urine test pregnancy के लिए positive आएगी तो abortion के बाद क्या होता है कुछ महीलाओं में ये जो beta-scg hormone होता है वो कुछ दिन तक, कुछ हफतों तक या कुछ मैने तक भी blood या urine में present रह सकता और इसलिए आपकी pregnancy test positive आ सकती है तो अगर आपकी pregnancy test positive abortion के बाद ये इसका मतलब आप ये नहीं कह सकते हो कि आपका abortion पूरी तरीके से complete नहीं हुआ है और इसलिए आप tension में आ जाओगे आपको tension लेनी के जरूरत नहीं है अगर आपको लगता है कि आपका pregnancy test positive आया है तो जल्द से जल्द आपको आपके gynecologist या फैमिली डॉक्टर को consult करना चाहिए और ये clear कर लेना चाहिए with the help of ultrasound या sonographic कि आपका abortion पूरी तरीके से complete हुआ है या नहीं यानि कि pregnancy test ये positive sign of pregnancy है बट बीटा SCG level पूरी तरीके से हर महिला में तुरंद दूसरे दिन ही clear नहीं होता है वो कुछ दिन तक आपके blood में रह सकता है और इसलिए test positive हो सकता है इवन आपका abortion complete होने के बाद भी so pregnancy test जो होती है urine pregnancy test ये confirmatory test नहीं है कि आपका abortion हुआ है या नहीं जो confirmatory test है वो है ultrasound या sonography sonography को में आपको directly दिख जाएगा कि क्या बच्चा दानी में कोई गर्ब का टुकड़ा या गर्ब बचा तो नहीं है जिसके लिए आपको कुछ further management करनी चाहिए so I hope ये information आपको अच्छी लगी है और ये information अगर आपको अच्छी लगी है तो please आपके friends और relatives में इसे जरूर शेयर कीजिए और ऐसे health related information के लिए इस channel को subscribe जरूर कीजिए